इन्हें computer course कहलो या business ideas कहलो, ये दो skills ऐसी हैं, अगर इनमे expert हो गया तो बिना job के भी अच्छी earning कर सकते हैं, बस जरूरा थे तो अपने अंदर की skill को पहचानने की, ये दोनो skills guaranteed earning दे सकती हैं, इस वीडियो में बताऊंगा कि कैसे आप job के साथ साथ freelancing या खुद का business से start कर सकते हैं कुछ अच्छा experience होने के बाद, इसमें से एक skill easy है और दूसरी थोड़ी सी tough हो सकती है आपके लिए, तो बात कलते हैं number one पे content writer और copywriter, content writing और copywriting girls की favorite job profile है, ऐसा नहीं ये कि इसमें boys नहीं है, अगर लिखने का shock है तो ये best career option हो सकता है आपके लिए, आप Google पर मुक्तिमसी प्रियंकाद देशा आई, अंशल मोटवानी सर्च कर सकते हैं, ये इंडिया के top content copywriters हैं, जो केवल content copywriting से month के लाखो रुपए earn कर रहे हैं, इन लोगों ने Forbes, Times of India, Danik Bhaskar, India Today जैसे बड़े brands के लिए भी content लिखा है, ये 2 रुपए से 4 रुपए per word charge करते हैं, minimum average 1000 words का एक article हो एक लिख सकते हैं, तो अगर दो आर्टिकल एक दिम में लिखते हैं, तो दो रुपए per word के हिसाब से 4,001 दिम का, एक लाख 20,000 रुपए एक मन्त का, आराम से वो भी खर बैठे, content writer, blogs, website, news, magazine, etc. के लिए content लिखता है, इसकी काफी ज्यादा demand है market, इसी का एक पार्ट है copywriting, copywriting को एक professional पेशा या तरीका कह सकते हैं, जिसमें copywriter, ads के लिए email, marketing, text, sales pitch, web content और blog post लिखकर brand awareness और product sales को बढ़ाने पर जोल देते हैं, अच्छा experience होने पर आप खुद की agency स्टार्ट कर सकते हैं, और ads, web content, brand awareness, etc. की service दे सकते हैं, इस course या business ideas में, job से ज्यादा freelancing में प्रोजेक पे काम कर सकते हैं, eligibility पे आजाते हैं, तो आपने graduation किसी भी stream में कर रखी हो, आप eligible है, even आपने कोई भी diploma कर रखा हो, तो भी आप eligible है, अगर आपने 12 कर रखी है, तब भी आप eligible है, content writing या copywriting के लिए, आपके English या Hindi अच्छी होनी चाहिए, content writer, copywriter, course पर आपको YouTube पर free tutorials easily मिल जा to win, इन सब application या games के नाम आपने जरूर सुने होंगे, यह सारे Indian startups है, आज का time application और gaming का है, चाहे वो education की field में हो, या entertainment की, या medical की, सब की apps मिल जाएंगे आपको play store पर, इसी के साथ साथ gaming career भी boom पर है, eligibility पर आजाते हैं तो bachelor degree computer science या IT में या कोई भी engineering degree होनी चाहिए, अगर आप non IT से हैं तो post graduate degree कर सकते हैं computer science या IT में, जो आप में काफी अच्छी salary मिल जाती है, वहीं आप freelancing कर सकते हैं या खुद की application या game develop कर सकते हैं, play store पर डाल सकते हैं, उसे monetize कर सकते हैं, google play store पर 25 डॉलर या 2000 रुपय में आप अपनी कितनी भी application बना कर डाल सकते हैं, और इन application पर ads से पैसे earn कर सकते हैं, वहीं आप upwork, firewallguru.com, elance.com जैसे freelancing website से बहुत सारे project भी उठा सकते हैं, अच्छा experience होने पर आप खुद की game development या app development company या startup सुरू कर सकते हैं, जैसे dream 11, MPL, game 24, winzo all ने शुरू कर सकते हैं, वीडियो कैसा लगा जरूर बताएं, अच्छा लगा हो तो like और subscribe करें, मिलता हूँ एक नए वीडियो में तब तक के लिए, thank you.